सभी गुरुजन वृंद को नमस्कार है। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की प्रधानाचार्य सीधी भर्ती 2024 निकली हुई है, उसकी आप लोग तैयारी कर रहे हैं। इसी क्रम में हम लोगों ने भी चंद्रयान चार सीरीज़ लॉन्च की है, जिसका आज ये तीसरा लेक्चर है, जिसमें हम आज एक्टिव पैसिव वॉइस सीखेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पूरे मनोयोग से इस भर्ती के तैयारी में जुटे हुए होंगे और जिस तरह से मुझे लगातार फ़ोन आप लोगों के आ रहे हैं, आप लोग इतने कंसर्न हैं, तो निश्चित रूप में ही आप लोग सभी जो हैं प्रधानाचार्य के लिए योग्य लोग हैं, कर भी रहे हैं प्रधानाचार्य के कार्य को निर्वहन, और आप लोग प्रधानाचार्य अवश्य ही बनेंगे, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। तो आज का जो टॉपिक है उसको आगे बढ़ाएंगे, एक्टिव पैसिव वॉइस को। अब देखिए क्या होता है ये एक्टिव पैसिव वॉइस, मैं आप लोगों को बताऊं तो देखिए, जैसे हम घर पे मतलब हिंदी में बात करते हैं, तो हिंदी में बात करते समय भी हम क्या कहते हैं कि मम्मी खाना बना रही है, एक तो ये कह सकते हैं। और इसी बात को दूसरे तरीके से कैसे कह सकते हैं कि खाना मम्मी के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है। तो दो तरीके से हमने एक ही बात को कही, या फिर ये भी कह सकते हैं तुम कहाँ गए थे, और ये भी कह सकते हैं कि वहाँ तुम ही गए थे, ठीक है ना। तो ये हम दो तरीके से एक बात को बोल सकते हैं, ठीक है ना। बोल तो वैसे और भी तरीके से सकते हैं, जैसे ये भी बोल सकते हैं अबे जा, तू वहाँ जा ही नहीं सकता, या हो ही नहीं सकता कि तुम वहाँ गए हो। लेकिन ये बाकी जो दो शब्द मैंने आपको बोले ये हिंदी के शब्द नहीं है, ये हमारे क्या है बोलचाल की भाषा में फालतू तरीके से हम जो ला रखे हिंदी में बोलेंगे तो हम दो ही तरीके से बोलेंगे। और इन दो तरीकों का कारण क्या है, देखिए पहला तरीका क्या है कि मम्मी खाना बना रही थी, तो इसमें प्रधानता किसको दे रखी है, मम्मी को दे रखी है। और दूसरे में क्या दे रखी है हमने, किसको प्रधानता दे रखी है, खाने को, कि खाना मम्मी के द्वारा बनाया जा रहा है। या फिर एक में तुम प्रधान थे और दूसरे में जाना प्रधान था। तो प्रधानता किस चीज़ को दे रही है शब्द को बोलने में, उस चीज़ को उस तरीके से एक्टिव और पैसिव वॉइस के हिसाब से हम बोलते हैं, ठीक है। मैं एक और बात बताऊं आपको, जैसे कि ये क्या कहते हैं कि मम्मी खाना बना रही थी और खाना मम्मी के द्वारा बना दिया था, तो जनरली हम बातचीत में क्या बोलेंगे, मम्मी खाना बना रही थी। हम ये थोड़ी बोलते हैं कि खाना मम्मी के द्वारा बनाया जा रहा था। या जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ ही ईट्स अ मैंगो, वह एक मैंगो खाता है, लेकिन हम a mango is eaten by him, एक मैंगो उसके द्वारा खाया जाता है, ये भी बोल सकते हैं इसको। हालांकि हम बोलना क्या पसंद करेंगे, हम बोलेंगे ही ईट्स अ मैंगो। इसी तरीके से हम क्या बोलेंगे, I am playing cricket, मतलब हम सीधा एक्टिव तरीके से बोलते हैं। अगर हम बोलेंगे सीधे तरीके से बोल रहे हैं तो हम बोलेंगे हम एक्टिव वॉइस में बोल रहे हैं। I will call my friend friends, तो मैं अपने दोस्तों को बुलाऊंगा। अब ये भी बोल सकते थे हम लोग my friends will be called by me, मेरे द्वारा मेरे दोस्तों को बुलाया जाएगा। लेकिन हम देखते हैं जनरली हम एक्टिव वॉइस में बातें करते हैं, तो फिर पैसिव वॉइस की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, ये भी आप समझने की कोशिश कीजिए। तो पैसिव वॉइस की ज़रूरत क्या होती है कि देखिए मैंने अभी एक बात तो आपको ये बताई कि किस चीज़ की प्रधानता है, इस बात से एक्टिव और पैसिव का पता चलता है।
दूसरी बात यह है कि फ़र्ज कीजिए मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ, जैसे मैं आपको कहता हूँ यह मेरा दोस्त है, इसकी नीली कार है। तो मैंने क्या बोला, यह मेरा दोस्त है। पहले मैं अपने दोस्त को इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ और फिर मैं उसकी कार को इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ। तो यह मेरा दोस्त है, इसकी नीली कार है। अब नीली पीछे चले गया, नीली कार पीछे चले गई, ठीक है ना, इसकी पहले आ गया, इसकी नीली कार है। इसी तरीके से अगर मैं ये बोलता कि कल बाजार में जो तुमने नई वाली नीली कार देखी थी, ठीक है ना, वह कार मेरे दोस्त की थी। तो अभी क्या, कल तुमने बाजार में जो नीली कार देखी थी, तो मैंने किस बात को एम्फेसिस दिया, नीली कार के लिए या नई कार के लिए। तो फिर मैंने ये बोला वह कार मेरे दोस्त की, मेरा दोस्त पीछा चला पीछे चले गया। तो आप समझ रही है जिस फ्लो में हम लोग आ रहे थे इससे पहले से, आप कहेंगे कि हम हम जिस फ्लो में पीछे से आ रहे थे कि मैंने बाजार में एक नीली कार देखी, तो हम नीली कार के फ्लो में आ रहे थे, तो हमने नीली कार को प्रधानता दे दी है, इसलिए हमने यहाँ पे एक्टिव ना बोल के पैसिव वॉइस का यूज़ किया था, ठीक है ना। तो ये तीन पैसिव वॉइसेस हम बना सकते हैं। A mango is eaten by him, cricket is being played by me, या फिर my friends will be called by me. तो इस तरीके से मैंने पहले दिए गए तीनों एक्टिव वॉइसेस को पैसिव वॉइस में बोलने की कोशिश की। लेकिन अब बात यह आ जाती है कि एक्टिव वॉइस को क्या पैसिव वॉइस में सीधे ऐसे ही चेंज कर देंगे या इसके लिए कुछ रूल्स हैं। तो इसके लिए जी बहुत सारे रूल्स हैं और उन रूल्स को केवल और केवल आपने इस चार्ट के, इस टेबल की मदद से समझना है। आप इस टेबल को बहुत ध्यान से देखिए, आप लोगों को समझने की कोशिश करनी है कि देखिए हम हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, तीन ही तरीके के समय पे बात करते हैं, या तो इस समय प्रेजेंट में, या जो बीत गया वो वाला कल, या जो आने वाला है कल। मतलब फ्यूचर की बात करेंगे या प्रेजेंट की बात करेंगे या फिर पास्ट की बात करेंगे। तो तीन ही तरीके की टेंसेस होते हैं, फ्यूचर टेंस, पास्ट टेंस और प्रेजेंट टेंस। अब इन तीनों में भी अलग-अलग तरीके के सेंसेस आते हैं। जैसे एक तो बात जो होती है, होती है तो उसको तो बोलेंगे कि वो तो प्रेजेंट का मामला है, और एक हो रही है वो भी प्रेजेंट में है मगर हो रही है, वो चल रही है। और तीसरी बात हो चुकी है, मतलब है तो प्रेजेंट की ही पर वो बीत चुकी है। तो इस तरीके से हर प्रेजेंट टेंस में भी तीन हम क्या बनाएंगे, पार्ट्स बनाएंगे। जैसे क्या कह दिया हमने, जैसे एक सिंपल प्रेजेंट टेंस, एक तरीके से सिंपल मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस। दूसरी बात हमने क्या बोली, कंटिन्यूअस प्रेजेंट टेंस, और तीसरी हमने क्या बोली, परफेक्ट प्रेजेंट टेंस या प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है ना। तो इसी तरीके से जहां हमने प्रेजेंट के लिए ये तीन हिस्से किए, वहीं हम फ्यूचर के लिए और वहीं हम पास्ट के लिए भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जिस भी हिस्से की बात करेंगे उसके लिए कुछ ग्रामेटिकल रूल्स आएंगे। और ये रूल्स कैसे हैं, जैसे हम बोलते हैं, तो अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया एक्टिव वॉइस में क्या बोलते हैं हम, subject plus verb plus object. क्या बोलते हैं एक्टिव वॉइस में, subject plus verb plus object, ये हमारा ऑर्डर होता है। जबकि पैसिव वॉइस में हमारा ऑर्डर क्या होता है, पहले ऑब्जेक्ट को प्रधानता दे दी, फिर वर्ब यूज़ करनी है, मगर वर्ब हमेशा थर्ड फॉर्म में आएगी, ठीक है ना, और उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, उससे पहले बाई लगाओ, बाई के बाद सब्जेक्ट आएगा, ठीक है ना। तो ये तो इसका जनरल ग्रामेटिकल रूल है जो सारे टेंसेस में चलेगा। लेकिन आप जैसे सिंपल प्रेजेंट टेंस की यूज़ कर रहे हैं, जैसे सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus object, generally ऐसे ही आता है हमारा। जैसे कि मैं खाना खाता हूँ, ठीक है ना, मैं खाना खाता हूँ, मैं पानी पीता हूँ, माँ खाना बना रही है, बनाती है, ठीक है ना। तो ये सिंपल प्रेजेंट टेंस हो जाएगा। तो इस वाले प्रेजेंट टेंस को चेंज करने के लिए हमने क्या करना है, इसके ऑब्जेक्ट पहले आएगा, फिर उसके बाद जो मेन वर्ब आनी थी, खाना बना रही है, बना रही है वाला वर्ड, ठीक है ना, तो उससे पहले इज एम आर आएगा। अगर सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करेंगे तो इज एम आर और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, प्लस फिर बाई लगेगा और उसके बाद हमारा क्या लगेगा, सब्जेक्ट लगेगा, मेन सब्जेक्ट जो हमारा था, ठीक है ना। तो ये सिंपल प्रेजेंट टेंस पहला वाला केस हो गया हमारा, ठीक है जी। अब पहले वाले केस के बाद हम दूसरा केस करेंगे सिंपल पास्ट टेंस। अब पास्ट टेंस मतलब मम्मी खाना बना र-, मम्मी ने खाना बनाया था, है ना, तो मम्मी ने खाना बनाया था मतलब मम्मी खाना बनाया था और उसके बाद खाना, है ना। तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट जहाँ पे आता है वहाँ से हम पहचानते हैं कि ये सिंपल पास्ट टेंस है। तो इसको अगर पैसिव में कन्वर्ट करना है आपने तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले ऑब्जेक्ट के बाद वज या वर लेके आना है, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की हमेशा थर्ड ही फॉर्म लगेगी पैसिव वाले में, याद रखना। उसके बाद बाई लगेगा और फिर आपका सब्जेक्ट लगेगा, ठीक है ना। उसके बाद आपका क्या लगेगा, सब्जेक्ट लगेगा। इसी तरीके से सिंपल फ्यूचर टेंस, मम्मी खाना बनाएंगी, मम्मी विल मेक फूड, तो विल या शेल लगता है हमारे को पता है। तो सब्जेक्ट के बाद विल और शेल अगर आ जाए तो हमें पता चलता है कि सिंपल फ्यूचर टेंस चल रहा है, और उसके बाद वर्ब की पहली फॉर्म लगती है और उसके बाद ऑब्जेक्ट लगता है। तो ये हमारा future simple, simple future tense हो जाता है। अब उसको चेंज, चेंज करना है आपने पैसिव में, तो आप पहले ऑब्जेक्ट को लाओगे, विल या शेल जो भी उसके लिए ऑब्जेक्ट के लिए यूज होगा, ऑब्जेक्ट के लिए जो भी यूज होगा याद रखना, ठीक है ना। ये वज या वर जो मैंने बोला, या इज एम आर ये भी जो मैंने बोला ऑब्जेक्ट के लिए यूज होगा, ठीक है ना। और उसके लिए विल शेल जो भी यूज होगा, उसके अलावा बी, विल बी या शैल बी यूज होगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होनी है, मैंने आपको बताया, प्लस बाई प्लस आपका ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट सॉरी। इस तरीके से आपने सिंपल वाले जो है सिंपल प्रेजेंट, सिंपल पास्ट और सिंपल फ्यूचर के बारे में जाना। इसके बाद आप कंटिन्यूअस टेंस के बारे में जाने तो प्रेजेंट में कंटिन्यूअस मतलब मम्मा खाना बना रही हैं या पापा मुझे पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। तो सब्जेक्ट इसमें आता है, इसके बाद इज एम आर आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G आता है और ऑब्जेक्ट आता है। यही तो रूल है इसका, बना रहे हैं, है ना, रहे हैं वर्ड के लिए इंग आ रहा है, इंग I N G, ठीक है ना। तो इसके बाद इसको अगर पैसिव में बनाना है तो पहले ऑब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट के बाद इज एम आर जो भी ऑब्जेक्ट के लिए सूटेबल होगा वो आएगा, उसके बाद बीइंग आ जाएगा, बीइंग, बीइंग के बाद थर्ड फॉर्म आ जाएगी वर्ब की, और प्लस बाई प्लस सब्जेक्ट। ये आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। पास्ट कंटिन्यूअस में वज वर के बाद वर्ब की I N G form आती है, और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। तो सेम चीज़ करेंगे यहाँ पे, वज वर के बाद बीइंग लग जाएगा, जैसे इज एम आर के बाद बीइंग लगा था सिंपल प्रेजेंट कंटिन्यूस में, तो पास्ट कंटिन्यूस में भी आ जाएगा। और फ्यूचर कंटिन्यूस कैसा होता है? फ्यूचर कंटिन्यूस में सेल बी के बाद I N G वाली वर्ब आती है, ठीक है ना। Mama shall be going to the market, mama shall be going to the market, तो शैल बी के बाद वर्ब की I N G के साथ आएगी। अब अगर इसको हमने पैसिव बनाना है तो इसमें ऑब्जेक्ट शैल विल जो भी आएगा ऑब्जेक्ट के हिसाब से, बीइंग, ठीक है ना, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पे I N G O N G कुछ नहीं आता, वर्ब की केवल थर्ड फॉर्म चलती है, प्लस बाई प्लस आपका सब्जेक्ट आ जाएगा। तो ये फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस के लिए काम हो गया। अब होता है परफेक्ट टेंस। तो प्रेजेंट में जो परफेक्ट टेंस है उसके लिए हैज़ हैव आता है ना, ठीक है ना। वी हैव मेड दिस, हम ऐसा बोलते हैं ना, वी हैव मेड, ठीक है ना, अ टॉय, ऐसे बोल सकते हैं हम। तो we have made the toy मतलब हम बना चुके हैं, ठीक है ना। तो वी हैव के बाद मेड मतलब थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आती है, हमें पता है। अब अगर हम इसको पैसिव बनाना चाहेंगे तो उसमें ऑब्जेक्ट द टॉय हैव या हैज़, टॉयज आएगा तो हैव आएगा, the toys have been made by us, है ना। यहाँ पे इस तरीके से अगर इसको क्या करना होगा, हमने इसको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को हमने पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना होगा, तो हैज़ हैव के बाद बीन आ जाएगा। पास्ट परफेक्ट टेंस चल रहा है, अगर सब्जेक्ट के बाद हैड आ रहा है, वी हैड मेड टॉयज, अगर ये आ जाता तो हम क्या लिखते, the toys had been made by us, इस तरीके से हम इसको कन्वर्ट कर लेते, ठीक है जी। तो वो पास्ट परफेक्ट टेंस होता है। फ्यूचर परफेक्ट टेंस में शैल हैव या विल हैव ये वर्ड आता है, तो वी शैल हैव, ठीक है ना, go to market, we shall have gone to market, we shall have gone to market, ये हमारा जो है फ्यूचर परफेक्ट टेंस के लिए यूज होता है। और अगर ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस आपका यूज होता है तो शैल हैव बीन आपको उसके पैसिव वॉइस में शैल हैव बीन या विल हैव बीन यूज करना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट को उल्टा मतलब करके इसको यूज करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे फॉर्मूला है, आपको ये फॉर्मूला ध्यान करना पड़ेगा। आप सबसे पहले इस फॉर्मूले को तीन चार बार देख लीजिए, ठीक है ना। सिंपल प्रेजेंट टेंस में इज एम आर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, सिंपल पास्ट टेंस में वज वर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, सिंपल फ्यूचर में शेल या विल बी के बाद आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज एम आर के बाद बीइंग आएगा, पैसिव वॉइस के लिए बता रहा हूँ, पास्ट कंटिन्यूअस के लिए वज वर के बाद बीइंग आएगा, फ्यूचर कंटिन्यूअस में शेल या विल बीइंग के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। इसी तरीके से प्रेजेंट परफेक्ट में have been, had, has been ये आएगा, पास्ट टेंस में हैड बीन आएगा और फ्यूचर टेंस में शैल हैव बीन या विल हैव बीन ये आएगा।
इतनी बात मैंने आपको एज ए रूल इसमें बता दी है। अब हम इसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे और इससे पहले कि हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करें, मैं आप लोगों को ये स्क्रीन में आप देख रहे होंगे, एक हमारा, हमारे खास मित्र हैं पंकज शर्मा जी, तो इनका जो है स्टडी पॉइंट के नाम से ऋषिकेश में एक बहुत ही रिनाउंड कोचिंग सेंटर है। आप जो है बहुत सारे विषयों में कोचिंग देते हैं, जैसे बैंक के आपके अच्छे बैच चलते हैं, एसएससी के बहुत बढ़िया बैच चलते हैं, और आपके इसके अलावा जो है UKPSC के बैंक चलते हैं, यूपीएससी के बैच चलते हैं। आप जो है ग्रुप सी के लिए यूके ट्रिपल एस सी वाली जो भर्तियाँ आती है उसके लिए भी करते हैं। और आपके रिसेंट रिजल्ट्स की कुछ पोर्ट्रे मैंने यहाँ पे किया हुआ है, तो इन रिजल्ट से आप देख सकते हैं कि इनके पास बहुत सारे रिजल्ट्स हैं, लगभग हर एग्ज़ाम में रिजल्ट्स हैं, और कुछ ही रिजल्ट्स मैं यहाँ पे दिखा पाया हूँ क्योंकि हमारा तैयारी कुछ और चल रही है। तो इसलिए आप लोग इस कोचिंग सेंटर को अगर बच्चे कोई भी पूछते हैं और आप लोग अगर इस कोचिंग सेंटर के लिए रेफ़र करते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी कि आप लोगों ने मेरा मैसेज जो है आगे तक भी पहुंचाया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो जैसे ये हमारे पास एक्टिव वॉइस है, ये क्या है, Mamma cook food in the kitchen, मम्मा खाना किचन, किचन में खाना बनाती है। तो इसको क्या बोलेंगे, ये आ गया हमारा प्रेजेंट सिंपल, इसमें चल रहा है हमारा, तो इसको चेंज कर देंगे तो food is cooked by mama in the kitchen, ये आ जाएगा हमारा इसका पैसिव वॉइस, ठीक है। इसी तरीके से she is driving the car, ठीक है ना, तो ये इसका प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो जाएगा। ड्राइविंग इज ड्राइविंग का मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस आ गया, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पैसिव बनाएंगे तो इज के बाद बीइंग आना है, तो the car is being drived by her. आप चाहें तो इसके फॉर्मूले को भी देख सकते हैं, उस फॉर्मूले में इज से सीधा is being आ रहा है, ठीक है ना। अब जैसे मैंने बोला द कार इज बीइंग, अभी एक ही कार के बारे में बात थी, मान लीजिए एग्जाम्पल ऐसा होता कि शी इज बेकिंग केक्स, वो, वो केक बना रही है, तो केक तो एक नहीं है ना, केक तो बहुत सारे बना रही है वो, तो अगर इसका ऑर्डर चेंज करना है तो the cakes are being baked, है ना, इज नहीं आया। अब आप कहीं सोचें कि इज के, के साथ इज बीइंग आ जाना था, यहाँ पे केक्स आर बीइंग, मतलब अब ऑब्जेक्ट आगे आने के बाद ये जो इज एम आर आया है ये केक्स के हिसाब से या मतलब वो ऑब्जेक्ट के नंबर के हिसाब से इज एम आर के रूप में चेंज होगा। इसी तरीके से आप देख सकते हैं mamma cooked food in the kitchen, mamma cooked food in the kitchen हो गया हमारा पास्ट सिंपल में, और अगर हम इसका पैसिव बनाएंगे the food was cooked by mama in the kitchen, तो कुक्ड वर्ड हम, हमें बता रहा था कि ये पास्ट सिंपल है और पास्ट सिंपल के लिए हमारे को वॉज या वर लगाना पड़ता है, तो द फूड के साथ वर नहीं आ सकता क्योंकि फूड एक ही चीज़ है, तो वॉज आ गया उसके लिए, ठीक है ना। इसके बाद she was driving the car, she was driving the car, तो यहाँ पे आ जाएगा the car was being drived by her, है ना। तो द कार, क्योंकि कार वॉज बीइंग ड्राइव्ड आया, और अगर इसी तरीके से she was baking cakes आया होता तो the cakes were being baked by her. इस तरीके से ऑब्जेक्ट के बहुत सारे होने के कारण, प्लूरल के होने के कारण वर आ जाता है यहाँ पे। तो इसके अलावा आप देख सकते हैं mama will cook food in the kitchen. यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, यहाँ पे हम एक फ्यूचर सिंपल टेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, फ्यूचर सिंपल की बात कर रहे हैं। Mama will cook food in the kitchen, और यहाँ पे the food will be cooked by mama in the kitchen. तो विल के साथ will be आ गया हमारा, तो ये हमारा क्या हो गया, इसका पैसिव हो गया। तो इस तरीके से हमने एक्टिव पैसिव में कन्वर्ट किए, कौन से, सिंपल वाले टेंस में, ठीक है ना। पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर सिंपल को हमने चेंज किया। इससे हमारे को पता चला कि इस तरीके से हम पैसिव पैसिव सेंटेंसेस इसके बना सकते हैं। अपने वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक आध क्वेश्चन भी ले लेते हैं। तो एक इस बीच अजीब सा वाक़या ये हुआ कि मुझे एक गुरुजी का फ़ोन आया है और उन्होंने एक बड़ा अलग तरीके का एक एक्सप्लेनेशन दिया है। तो वो मुझे बता रहे थे कि सर जैसे छः सौ छियासठ पोस्टें हमारी निकली हुई हैं और प्री में क्या है कि इसकी तीन गुना लोगों को उनको लेना पड़ेगा, तो मतलब छः सौ छियासठ का तीन गुना लगभग दो हज़ार लोग हो गए। तो दो हज़ार लोग तो प्री में छटेंगे आएंगे, ठीक है। और तकरीबन इक्कीस सौ बाईस सौ लोगों ने ये फॉर्म भरा हुआ है। तो इक्कीस सौ बाईस सौ लोगों के हिसाब से जब दो हज़ार लोग यहाँ सेलेक्ट हो गए तो फिर बचा ही कौन। तो इसका मतलब तो प्री तो तैयारी करने की ज़रूरत ही नहीं है, इसके बाद आगे देखेंगे, ठीक है ना। तो ये एक्सप्लेनेशन किसी गुरुजी ने मेरे को दिया था। तो पहली बात तो मैं ये नहीं समझ पाया कि ये कैसे पता चला हमारे को कि इसमें प्री और मेंस का हिसाब किताब है। इसमें तो जी प्री और मेंस का कोई हिसाब किताब है ही नहीं, है ना। इसमें प्री मेंस का कोई हिसाब किताब नहीं है। इसमें फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और इंटरव्यू का कैटेगराइजेशन है। फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर सेम डे भी हो सकता है, वो दो घंटे का और वो तीन घंटे का लिखा हुआ है, तो ये भी हो सकता है कि वो सेम डे हो, दो पारियों में सेम डे हो जाए। लेकिन ये भी हो सकता है कि वो दो अलग-अलग दिन डिसाइड हों, और वो दो अलग-अलग दिन का मतलब ये नहीं कि पहले प्री का होगा तो उसके एक महीने बाद वो होगा, आज इसका हो गया कल उसका हो गया, ऐसा हो सकता है। तो कृपया करके इस एक्सप्लेनेशन को भी ध्यान रखें कि सबसे पहली बात तो ये है कि ये दोनों पेपर अलग-अलग प्री मेंस के हिसाब से नहीं है, प्री मेंस इंटरव्यू टाइप नहीं है ये, ये टोटल सम, सम, सम है इनका, सबका सम है इसका, पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये भी मेरे को समझ में नहीं आई कि बाईस सौ फॉर्म रिसीव हुए ये कहा, तो ये बाईस सौ फॉर्म मैंने भी बताया था आप लोगों को कि लगभग बाईस सौ फॉर्म UKPSC में जिससे मेरी बात हुई थी उनसे मेरे को पता चला था, पर बाईस सौ फॉर्म तब की बात थी ये। अब इसके बाद रिट लगी है, पहली रिट में दो तीन लोग गए थे जो अपने के लिए लेके आए थे सबसे पहले, उसके बाद एक सौ चालीस के तकरीबन लोग अपने लिए इंटरिम रिलीफ लेकर के आ रखे हैं। अभी एक सौ छियासठ लोगों की एक पिटीशन और जा रखी है। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ कि हज़ार लोग इस कैटेगरी के अंदर और रजिस्टर्ड हो जाएंगे। ये बत्तीस सौ से पैंतीस सौ तक जाने की संभावना है, पहले ही बता रहा हूँ मैं आपको। और इसी के कारण ये थोड़ा सा डिले हुआ है, जिसमें हमने देखा कि जो इन्होंने पंद्रह तारीख से ऑनलाइन करेक्शन की विंडो खोलनी थी वो अब अगले ऑर्डर तक के लिए नहीं खोली जाएंगी। ये जो हमारा पीछे नोटिस भी आया था वो हमने देखा था। इसके अलावा एक और बात ये है कि जब सबका योग होना है तो इसमें आप तीन गुना चार गुना जो भी मान करके चलो, पर होगा तो यही ना कि जिसके ज़्यादा नंबर आ रखे होंगे वो स्ट्रांग होगा। भाई पहले वाले के मान लो 420 नंबर आ रखे हैं और 400 400 नंबर आ रखे हैं और उसके पीछे वाला कोई 300 नंबर वाला भी है, तो ऐसा थोड़ी कि वो इंटरव्यू में उससे आगे आने के चांसेस हैं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे इंटरव्यू सेपरेट नहीं है, इंटरव्यू भी इसके साथ ऐड होना है, तब तो जाके 540 नंबर का होना है। तो जो लीड कर रहा है वो लीड ही कर रहा है, उसको ऐसा चक्कर नहीं है। तो आप पहली बात तो तैयारी को किसी भी बहाने से कम ना होने दीजिए। दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि इस तरीके के जो एक्सक्यूजेज होते हैं उसको आप एक तरीके से समझिए, इंग्लिश में इसके लिए आता है एस्केपिज्म, इसको बोलते हैं एस्केपिज्म। एस्केपिज्म मतलब भागना, किसी मुसीबत से भागना, ठीक है ना, जो कि मुझे लगता है किसी भी टेंसेस में अगर आप देखो फ्यूचर प्रेजेंट पास्ट में उस भागने को भागना ही कहते हैं, मतलब वो गलत ही माना जाता है। तो आप इस एस्केपिज्म की प्रवृत्ति जो है अगर किसी तरीके से ये ख्याल मन में आ रहा है एग्जाम के लिए, क्योंकि अब देखिए तैयारी करने में जटिलताएं तो हैं, तो जटिलताएं हैं तो आदमी अपने को मन बहलाने के लिए कुछ कुछ अलग अलग तरीके से विचार कर सकते हैं, लेकिन जो इस समय का फ़ायदा उठाएंगे या उठा रहे होंगे वो निश्चित मान के चलिए कि उनका वो सेफ है मामले, वो उसमें सेफ है। आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। अब हमारा she is going to write a letter, ठीक है ना, she is going to write a letter, इसका मतलब क्या हो गया, she is going मतलब यहाँ पे क्या आ गया हमारा प्रेजेंट का हमारा कंटिन्यूस आ गया, प्रेजेंट का कंटिन्यूस आ गया, she is going to write a letter. तो इसका कैसे बनेगा हमारा, a letter is going to be written by her, उसके द्वारा एक लेटर लिखा जाएगा मतलब, है ना। तो a letter is going to be written by her, ये हमने यहाँ पे पढ़ा था। She has delivered the car, she has delivered a car ने she has derived the car, है ना, ड्राइव्ड द कार ये आना चाहिए था। तो the car has been drived by her, बिल्कुल ठीक है, हैज़ के साथ बीन आता है, ठीक है ना, हैज़ के साथ बीन आता है, तो the car has been drived by her, ये इसका हो जाना चाहिए। She has baked the cakes, ठीक है ना, she has baked the cake. अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, she has baked the cakes, she के साथ तो हैज़ ही आता है, पर जब इसको उल्टा करेंगे तो केक्स आ जाएगा पहले, द केक्स, तो केक्स के साथ तो हैज़ नहीं आ सकता, हैव आएगा, the cakes have been baked by her, ठीक है ना, तो ये ऐसे चेंज हो जाएगा। और she had delivered the letters, she had delivered the letter, इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे पास्ट परफेक्ट की बात कर रहे हैं, she had delivered, तो the letters had been delivered by her आ जाएगा, द लेटर हैड के साथ फिर बीन आ जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, केवल फॉर्मूला देखना है। हैड था तो हैड के साथ बीन आता है, हैज़ हैव है उनके साथ भी हैज़ हैव के साथ भी बीन आता है। तो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, इतना थोरो भी होने की ज़रूरत नहीं जितना मैं आपको बता रहा हूँ। एक बहुत छोटा सा हिंट है इसके अंदर, और वो वही है क्या जो आपने फॉर्मूले पढ़े हैं। अभी मैं उनकी एप्लीकेशन आपको बताऊँगा।
She has to cook food. अब देखो ये क्या हो गया, she has to cook food. अब ये परफेक्ट वाला नहीं है, अगर आप सोचें कि ये कोई फ्यूचर परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट ये नहीं है। She has to cook food, उसको खाना बनाना ही पड़ेगा, ये बात ऐसी है। तो ऐसे भी कुछ चीज़ें आती हैं जिसको बोलते हैं इनडेफिनिट बोलते हैं, इन, इनफाइनाइट बोलते हैं। तो इनफाइनाइट चीज़ें हैं ये। She has to cook food मतलब उसे खाना बनाना पड़ेगा। अब कब बनाना है इसके बारे में बात नहीं हो रही, ये भी नहीं कह रहा वो कि फ्यूचर में बनाना पड़ेगा या अभी बनाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो she has to cook food का मतलब अगर उसको चेंज करेंगे, the food has to be cooked by her, खाना उसी के द्वारा बनाया जाएगा, मतलब ये यहाँ पे ये बना दिया। तो इन फाइनाइट वाले जो होते हैं उनके भी पैसिव्स बनते हैं। और एक एग्जाम्पल ये भी है मेरा, she must eat बनाना, उसको खाना चाहिए, मतलब बनाना खाना चाहिए उसको, ये मस्ट ईट बनाना मतलब उसको ऐसा करना ही चाहिए। तो इनको बोलते हैं मॉडल, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से देखा जाए खाना चाहिए मतलब अब भविष्य में ही तो खाएगी कोई, तो उसको मतलब जैसे यूँ समझ सकते हैं कि जैसे फ्यूचर परफेक्ट टेंस उस तरीके का कुछ मामला हो गया ये। तो she must eat बनाना, तो इसका कैसे होगा, इसको कन्वर्ट करेंगे तो the banana must be eat. अभी मैंने आपको will, will shall के साथ लगा करके तो बोला था will have been या शैल have been, मगर यहाँ पे banana must be eaten by her, must के साथ बी आ जाएगा, तो must be eaten by her, ये इसका एक फॉर्मूला है। तो आइए अब कुछ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस देख लेते हैं। इसमें एक क्वेश्चन है पहला, the police have caught the thief, ठीक है ना। पुलिस ने क्या कर दिया, थीफ को कॉट कर लिया। द पुलिस, पुलिस मतलब एक पुलिस नहीं है वो, बहुत सारी पुलिस है, इसलिए उसके साथ क्या आया, हैव आया, हैव, हैज़ नहीं आया, ठीक है ना। एक पुलिस वाला थोड़ी है वो कि एक पुलिस वाले ने जाकर के एक, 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 चोर को पकड़ लिया। पुलिस वालों ने या पुलिस ने, जो पुलिस मतलब अपने आप ही प्लूरल है, तो police have caught the thief, तो इसको उल्टा करेंगे तो द थीफ, अब हैव है तो हैव बीन आना चाहिए, कुछ लोग बोलेंगे, मगर हैव बीन नहीं आएगा, थीफ एक ही है तो has been caught by the police, ठीक है ना। बाकी दो एग्जाम जो बी और सी दे रखे हैं वो इसमें मैच नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये have caught, the police have caught यहाँ पे आ रखा है ना, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो हैज़ हैव के साथ बीन आता है इसमें, ये फॉर्मूला पीछे जा करके आप देख सकते हैं, ठीक है ना। अब आप देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपको पूछा, आपने कुछ नहीं करना, वो चार्ट आपने ध्यान रखना है। हैव आया इसमें तो हैव को अंडरलाइन कर दो, अब हैव आपने अंडरलाइन कर दिया तो हैव बीन या हैज़ बीन आना है, ये बात आप समझ ही रहे हो वहाँ पे देख करके अपने चार्ट में। तो अब द थीफ को आगे ही आना है और पुलिस के पहले बाई ही आना है, तो ये दो तीन चीज़ें तो आपको समझ में आई गई। जो भी वर्ब आएगी जैसे कैच या कुछ, कुछ भी रहा होगा तो वो कॉट बनेगा, थर्ड फॉर्म बनेगी। तो एक बेसिक स्ट्रक्चर आपके सामने है ही, फॉर्मूला आपके सामने है ही कि हैज़ था या हैव था तो हैव बीन हैज़ बीन आ जाएगा, तो आप इसमें फिर परेशान नहीं होंगे। जैसे देखिए दूसरा देखिए, the thief was caught, by the police. अब the thief was caught by the police, अब ये क्या हो गया, वॉज कहाँ से आ गया, ये तो हैव में चल रहा था ना, प्रेजेंट परफेक्ट में चल रहा था ना। वॉज कॉट कहाँ पे आएगा, जो सिंपल पास्ट में चल रहा होगा। जैसे हम बोलते हैं the police catch, the police caught the thief, है ना, कि पुलिस ने थीफ को पकड़ लिया, तो तब हम बोलेंगे the thief was caught by the police, तब आना था ये, इसलिए ये यहाँ पे फिट नहीं बैठ रहा है, आप देख रहे होंगे। The thief had been caught by the police, ये भी क्या है, पास्ट परफेक्ट की बात कर रहा है। हैड बीन कहाँ पे आता है, पास्ट परफेक्ट में, जबकि सेंटेंस के, अच्छा सेंटेंस का टेंस नहीं चेंज कर सकते हम लोग, मतलब हम अगर एक्टिव से पैसिव जा रहे हैं तो सेंटेंस का टेंस चेंज नहीं करते। जो घटना अभी हो रही है उसको ये नहीं कि हुई थी नहीं बोल सकते या होएगी नहीं बोल सकते, बोलना तो यही पड़ेगा कि मम्मी खाना बना रही है या खाना मम्मी के द्वारा बनाया जा रहा है, रही है, रहा है, मगर चलेगा वो उसी टेंस में। प्रेजेंट में चल रहा है तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में चल रहा है तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में ही रहना चाहिए वो बात, ठीक है ना। अब आप इन दोनों में देख लीजिए, ये टेंस ही चेंज हो रहा है यहाँ पे। अगला देखिए, the tiger was chasing the deer. Tiger किसको चेज कर रहा था, डियर को चेज कर रहा था, तो वॉज चेजिंग द डियर है ना, तो इसको उल्टा करेंगे तो वॉज के साथ वॉज बीइंग, वर बीइंग यही आता था, तो the deer was being chased by the tiger, ये इसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि फॉर्मूला हमें पता है वॉज के साथ बीइंग आता है। दूसरे में भी, पहले वाले में वॉज तो लिखा हुआ पर बीइंग नहीं लिखा हुआ, इसलिए वो गलत हो जाता है। और the deer had chased the tiger, ये हैड चेज्ड किस में आ गया, ये पास्ट में ही आया लेकिन पास्ट परफेक्ट आ गया, जबकि सेंटेंस किस में था, the tiger was chasing the deer, ये था पास्ट कंटिन्यूअस में। इसलिए पास्ट आपने टेंस की मूल मौलिकता ध्यान रखनी है। अगर वो मौलिक रूप से प्रेजेंट परफेक्ट परफेक्ट में चल रहा है तो उसका जो पैसिव बनेगा वो भी प्रेजेंट परफेक्ट में ही बनेगा, ऐसा नहीं कि वो पास्ट परफेक्ट में बन जाएगा। ये बात आप ध्यान रखना, यही इसका सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेस करने वाला तरीका है। और साथ साथ आपने देखना है, अगर आपका वज के साथ वज होता है तो वज के साथ बीइंग आ जाता है, हैव बीन, हैव के साथ बीन आ जाता है, हैज़ के साथ बीन आ जाता है, हेड के साथ बीन आ जाता है। अब जैसे ये लिखा हुआ सी वाला, the deer had chased the tiger by the tiger, तो हैड के अगर हैड रहा होता तो हैड के बाद तो बीन आना ही आना था, had been chased by the deer. अगर ये क्वेश्चन कुछ भी था मान लीजिए, पर ये आंसर सी तो आ ही नहीं सकता ना, ठीक है ना, ये नहीं आता। The deer had been chased by the tiger, ये आ सकता था, ठीक है ना। The boy teased the girl, वो लड़का लड़की को परेशान कर रहा था, द बॉय टीज्ड कर रहा था, अब था इसका मतलब ये था में ही चलेगा, इसका answer the girl was teased by the boy, लड़की को उस लड़के के द्वारा टीज किया गया। जबकि बी में क्या लिखा हुआ, the girl had teased by the boy, had tease मतलब द गर्ल हैड टीज्ड मतलब वो लड़की टीज्ड कर दी गई थी बाय द बॉय, ऐसा थोड़ी है, कर रही किया था, ये बोलना है हमने। तो जो हमने बोलना है पैसिव में भी वही बोलना है, ठीक है ना, बस उसके क्या करने हैं, रूल चेंज हो जाएंगे। अगर वो पैसे पास्ट में था तो हमें उसे कैसे पता चला? The boy teased, जब टीज्ड वर्ड आ गया, सेकंड फॉर्म आ गई, तो हमें समझ में आ गया ये तो पास्ट की बात कर रहा है, इसलिए हमने वॉज टीज्ड लगा दिया। तो ये इसका दूसरा तरीका है। I will never forget this experience, मैं कभी भी अपने जीवन में इसको भूलूंगा नहीं। तो कब नहीं भूलूंगा? भविष्य में नहीं भूलूंगा ना, तो will never, तो विल के साथ क्या आता है? Will be, ठीक है ना, विल के साथ क्या आता है? Will be. तो आप देख लो कहीं पे भी will be है कि नहीं है, तो देखिए थर्ड वाले में will never be, तो will be आ रहा है ना यहाँ पे, ठीक है ना, will never be मतलब will be आ रहा है यहाँ पे, और बाकी किसी में भी अब will never be इसलिए आया क्योंकि नेगेटिव वाली बात थी ना, नेगेटिव नहीं भूलूंगा नहीं, इसलिए नेवर को बीच में ला दिया। अगर वैसी बात होती तो इसको will be ही आता है ये सीधा, है ना। तो आप देख लीजिए तीनों में से आप देख रहे हैं कि सी वाले में ही विल के साथ बी आ रहा है, बाकी यहाँ तो वुड नेवर बी, यहाँ तो वुड आ जा रहा है, विल की जगह वुड आ जा रहा है। देखो the experience is not forgotten by me, ये इसमें क्या है, ये प्रेजेंट की बात आ गई, तो प्रेजेंट की बात नहीं है, ये तो फ्यूचर की बात है। तो जब फ्यूचर की बात है तो या तो वुड आ सकता था या विल आ सकता था। तो बात यह है कि वुड भी हमने कहीं नहीं पढ़ा, अभी आपने देखा होगा पीछे हमने विल के साथ विल भी पढ़ा, तो सी इसका आंसर सही हो जाता है। इसी तरीके से कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए रखे हुए हैं। ये पहला जो सीरीज़ है बारह क्वेश्चनों की, इसमें एक्टिव सेंटेंसेस को पैसिव में आपने चेंज करना है, और दूसरी हमने जो पैसिव दे रखे हैं इनको अब आपने एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। आप लगातार तैयारी में लगे रहेंगे और आप अपने समय का सबसे ज़्यादा सदुपयोग करेंगे। गांव में जो लोग हैं उन पे बहुत एम्पल ऑफ टाइम है, लेकिन शहर में बहुत सारे लोगों के कमिटमेंट होते हैं, वो किसी तरीके से अपने समय को मैनेज करके अपनी तैयारी में लगे रहेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।